बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome to the channel literaturecoverage, aoliteratureparhein। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही फेमस play पढ़ने जा रहे हैं जिसका नेम है Hamlet. दोस्तों ये play एक बहुत ही फेमस राइटर इंग्लिश हिस्ट्री में जिनका बहुत ही बड़ा नेम है, williamshakespeare ने यह play लिखा था। दोस्तों इस play की जो ओरिजिनल लैंग्वेज है वो है अर्ली मॉडर्न इंग्लिश और इसका जॉनरा है शेक्सपियरियन ट्रेजेडी या फिर सिंपल ट्रेजेडी कह लें या रिवेंज ट्रेजेडी कह लें। इस play की जो सेटिंग ऑफ टाइम है वो है फोर्टीन्थ और fifteenth century, late middle ages. और इस play की जो सेटिंग ऑफ प्लेस है वो है और royal palace in Elsinore. Elsinore Denmark में एक सिटी का नेम है, यहाँ पे ये play सेट किया गया है। Hamlet play shakespeare का सबसे बड़ा play था जिसमें तकरीबन उनतीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन वर्ड्स मौजूद हैं। दोस्तों ये play 1599 से 1601 के दरमियान में लिखा गया था और ये play 1600 से लेकर 1601 में परफॉर्म किया गया था। इस play का जो फुल टाइटल है वो है the tragedy of Hamlet Prince of Denmark. ये play 1603 को पब्लिश हुआ था और इसका फुल वर्जन 1604 से 1605 तक आया था। ये play पहली बार the globe theatre में परफॉर्म किया गया था। दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग play है ये। इस play के प्रोटैगनिस्ट का नेम है Prince Hamlet और एंटेगनिस्ट इस play में है Prince Hamlet का अंकल Claudius. Hamlet play के टोटल 5 एक्ट्स हैं और ये play लंदन में लिखा गया था। जिस टाइम पे ये play लिखा गया उस टाइम पे क्वीन एलिजाबेथ की जो हुकूमत थी वो ख़त्म होने वाली थी इंग्लैंड में। दोस्तों shakespeare बहुत ही फेमस play राइट थे, पोइट थे और एक्टर थे। इन्होंने तकरीबन 39 प्लेज लिखे और 154 सोनेट्स लिखी। इनको इंग्लैंड का नेशनल पोइट भी कहा जाता है। दोस्तों ये ट्रेजेडी किस तरह से है ये भी आपको पता चल जाएगा और फर्दर इस play में क्या होता है ये आज इस summary में हम लोग Hamlet play की summary में कवर कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं इस play की summary. दोस्तों ये play कुछ यूँ शुरू होता है कि एक रॉयल पैलेस है एल्सिनोर में। एल्सिनोर एक सिटी का नेम है जो कि डेनमार्क में वाक़ है। तो सर्दियों का मौसम है और काली अंधेरी रात है। दो पहरेदार जिनका नेम है मार्सिलस और बर्नार्डो, ये दोनों देखते हैं कि एक भूत या गोस्ट कह लें वो इस किले की दीवारों के ऊपर चल रहा है, इस महल के दीवारों के ऊपर चल रहा है, वहाँ पे अपीयर होता है। तो ये दोनों डर जाते हैं और ये क्या करते हैं, एक स्कॉलर को बुलाते हैं जिसका नेम होता है Horatio. तो Horatio आके देखता है तो उन पहरेदारों की बात वाकई सच होती है कि एल्सिनोर पैलेस में एक भूत वाकई अपीयर होता है। और ये भूत Horatio देखता है कि लेट King Hamlet का है जो कि अब मर चुका है। Horatio क्या करता है, पहरेदारों को बोलता है कि यह बात बाहर किसी को भी पता ना चले। तो फिर Horatio क्या करता है, Prince Hamlet को बुला के लाता है। Prince Hamlet जो है वो King Hamlet का बेटा है।
दोस्तों, Prince Hamlet बहुत ही ज़्यादा दुखी है अपने बाप की मौत पर। उसको ये बात पता ही नहीं चल रही कि उसके बाप की मौत कैसे हुई। बहुत ज़्यादा दुख में है, इसने काले कपड़े पहने हुए हैं और पागलों की तरह बिहेव कर रहा है। हर वक्त तन्हा रहता है और सोचों में मगन रहता है। बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ में है जो Prince Hamlet है अपने बाप King Hamlet की मौत पर। और इसके अलावा एक और दुख Hamlet, Prince Hamlet को इस बात का भी है कि इसकी माँ Gertrude ने इसके अंकल Claudius से शादी कर ली। दोस्तों, Prince Hamlet और King Hamlet दोनों का नेम सेम सेम है, आपने कंफ्यूज नहीं होना। जो King Hamlet है वो मर चुका है, अब उसका बेटा है Prince Hamlet. तो Prince Hamlet की माँ का नेम होता है Gertrude और बाप का नेम होता है King Hamlet. तो King Hamlet मर जाता है और इसके मरने की वजह अभी किसी को नहीं पता, बस इतना पता चलता है कि King Hamlet की मौत वाक़ हो चुकी है। तो इसकी मदर होती है ना, जो Prince Hamlet की मदर Gertrude और King Hamlet की बीवी होती है जो, वो क्या करती है, Prince Hamlet के अंकल और King Hamlet के भाई Claudius से शादी कर लेती है। अभी कुछ ही वक्त हुआ होता है King Hamlet को मरे हुए। तो Prince Hamlet को इस बात का बहुत दुख है कि उस, उसकी माँ ने ऐसा क्यों किया। Prince Hamlet समझता है कि उसकी माँ ने उसके बाप को धोखा दिया है और बहुत जल्दी उसकी मौत के बाद शादी कर ली है। तो Horatio Hamlet को बुला के लाता है, Prince Hamlet को, कि इस तरह से एक ghost अपीयर होता है रॉयल पैलेस की छत पे या फिर रॉयल, रॉयल पैलेस की दीवारों पे, और वो बिल्कुल Hamlet के बाप की तरह का है। तो Hamlet जाता है तो देखते हैं कि वो भूत वाकई अपीयर होता है। वो भूत किसी और से बात नहीं करता, वो भूत कहता है कि वो Hamlet से, Prince Hamlet से अकेले में बात करना चाहता है। तो वो Hamlet देखता है Prince Hamlet कि ये भूत तो उसके बाप का ही है। तो Hamlet के बाप का भूत उसको कहता है कि वो Hamlet के बाप की ही रूह है। और फिर Hamlet के बाप का जो ghost होता है वो Hamlet को, Prince Hamlet को ये बताता है कि उसकी मौत नेचुरली नहीं हुई, उसको कत्ल किया गया है। और कत्ल किसने किया है? King Hamlet के ही भाई Claudius ने कान में जहर डाल के कत्ल कर दिया था King Hamlet को। और उसके बाद King Hamlet की बीवी और Prince Hamlet की माँ Gertrude से शादी कर ली और डेनमार्क का बादशाह बन गया जो Claudius था। फिर लेट King Hamlet का भूत Prince Hamlet को कहता है कि वो Prince Hamlet बदला ले उसकी मौत का Claudius से। उसके बाद सुबह का टाइम हो जाता है तो वो भूत डिसअपियर हो जाता है, गायब हो जाता है। Hamlet Horatio को और watchmen को कहता है कि ये बात बाहर किसी को भी पता ना चले। दोस्तों, अब Hamlet को उसके बाप के भूत ने आके ये बता दिया कि उसको कत्ल किया गया था, लेकिन Hamlet फ़ौरन एक्शन नहीं लेता। ये ना ज़्यादातर सोचता रहता है, इतनी जल्दी एक्शन नहीं लेता। ये वो अपने माइंड में सोचता है कि हो सकता है ये उसके बाप का भूत ना हो, हो सकता है ये कोई शैतान हो या कोई और स्पिरिट हो जो कि इससे गलत काम करवाना चाहती है, Prince Hamlet से इससे कत्ल करवाना चाहती है एक बहुत बड़ा गुनाह करवाना चाहती है। और ये भूत पता नहीं कहाँ से आया और ये भूत क्या चाहता है, इन सोचों में ही पड़ा रहता है Hamlet, Prince Hamlet जो है, और जल्दी एक्शन नहीं लेता। Prince Hamlet एक्शन नहीं ले रहा, लेकिन उसको अफसोस बहुत हो रहा है कि उसके अंकल Claudius ने ऐसा किया। वो कंफर्म करना चाहता है कि क्या वाकई Claudius ने ही मारा था उसके बाप को, और क्या उसने ये सब बादशाह बनने के लिए और Gertrude से शादी करने के लिए किया। तो बहुत बुरा बिहेव हो जाता है Hamlet का ना। Prince Hamlet अजीब तरीके से बिहेव करता है, काले कपड़ों में रहता है और हर एक से बहुत र्यूडली बात करता है। तो Gertrude और Claudius को बड़ी फिक्र होने लग जाती है कि Hamlet के बिहेवियर में ऐसी चेंजिंग क्यों आ रही है। वो इसकी वजह पता करवाना चाहते हैं। तो वो क्या करते हैं, Hamlet के दो दोस्तों को बुलाते हैं जिनका नेम होता है रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न। तो इस, इन दोनों को इस काम पे लगाया जाता है कि ये पता करें कि Hamlet के बिहेवियर में चेंजेस क्यों आ रही हैं, वो इतना र्यूडली क्यों बिहेव कर रहा है, इतना स्ट्रेंज बिहेवियर क्यों हो गया है उसका। फिर Claudius के पैलेस में एक लॉर्ड चैम्बरलेन होता है जिसका नाम होता है पोलोनियस। दोस्तों the Lord Chamberlain जो होता है ये सिक्स नंबर पर एक ऑफिसर होता है इंग्लैंड में, जो और ये रॉयल फैमिली के साथ होता है। दोस्तों पोलोनियस का एक बेटा है और एक बेटी है। इसके बेटे का नाम है लियर्टीज और इसकी बेटी का नाम है ओफीलिया। तो पोलोनियस बताता है कि हो सकता है Hamlet उसकी बेटी ओफीलिया के प्यार में पागल हो गया, इस वजह से ऐसा बिहेव कर रहा है। तो क्या करते हैं, ये ओफीलिया को बुलाते हैं Claudius, Gertrude और पोलोनियस, और उसको कहते हैं कि तुम ये बात का पता चलाओ कि Hamlet ऐसा क्यों कर रहा है, क्या वो तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है इस वजह से ऐसे कर रहा है या कोई और वजह है। तो ओफीलिया उनकी बात मान लेती है और ये छुप कर बातें सुनते हैं दोनों की, जो Claudius होता है और Gertrude और पोलोनियस। लेकिन उनकी बातों से पता चलता है कि Hamlet जो है वो ओफीलिया से प्यार मोहब्बत नहीं दिखा रहा, कोई और ही वजह लग रही है। और Prince Hamlet को भी इस बात का शक हो जाता है कि ओफीलिया जो है ये Claudius के साथ और पोलोनियस के साथ मिली हुई है। Prince Hamlet को पहले इतना गुस्सा है कि इतनी धूमधाम से शादियां मनाई जा रही हैं, इसकी माँ Gertrude इसके अंकल Claudius के साथ इंजॉय कर रही है और इधर मौत वाक़या हुई पड़ी है कुछ वक्त पहले ही King Hamlet की, और इन सब को मज़े करने की पड़ी है। तो इन बातों की वजह से और गोस्ट की अपीयरेंस की वजह से Hamlet फिर से दिमागी तौर पर थोड़ा हिल सा गया है। कुछ वो जानबूझकर ऐसा बिहेव कर रहा है पागलों वाला, और कुछ उसको दुख भी है। बस पता चलाना चाह रहा है क्या Claudius ने वाकई उसके बाप को मारा था या फिर वो भूत कोई शैतान था। दोस्तों ओफीलिया और Hamlet एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन अब Hamlet कोई ख़ास प्यार का इजहार नहीं कर रहा ओफीलिया से। तो जैसे कि हमें पता है कि शादी की रसूमात चल रही हैं Gertrude और Claudius की शादी की, और Claudius के बादशाह बनने की खुशी में इस तरह से जश्न का एहतमाम किया जा रहा है। तो एक्टर्स का एक ग्रुप बुलाया जाता है जो कि आगे परफॉर्मेंस करते हैं स्टेज पे, ड्रामाज या प्लेज वगैरह परफॉर्म करते हैं। तो Hamlet के माइंड में एक आइडिया आता है, वो इन एक्टर्स के ग्रुप को कहता है कि वो एक play परफॉर्म करें। उस play के जो सीन्स वगैरह होते हैं वो बिल्कुल वैसे ही Hamlet उनको बताता है जैसे कि उसके बाप की मौत हुई थी, उसके बाप के कान में जहर डाल के Claudius ने उसको मार दिया था। किंग Hamlet सो रहा था कि Claudius ने आके उसके कान में जहर डाल दिया और वो अपने गार्डन में लेटा लेटा ही मर गया। इस play का नाम रखा जाता है माउस ट्रैप। और जो Prince Hamlet है ये play इस वजह से परफॉर्म करवाना चाह रहा है ताकि वो ये नोट कर सके कि क्या Claudius ये play देख के कोई रिएक्शन देता है या उसका रिएक्शन चेंज होता है। तो क्या सब लोग आ जाते हैं और play शुरू किया जाता है। तो Hamlet और जो Horatio होते हैं ये दोनों Claudius के एक्सप्रेशंस को नोट करना शुरू कर देते हैं। तो जब एक्टर्स परफॉर्म करना शुरू कर देते हैं और इस play में जब ये दिखाया जाता है कि किस तरह से एक आदमी बादशाह बनने के लिए अपने भाई को मार देता है, उसका भाई सो रहा होता है तो उसके कान में जाके जहर डाल देता है तो वो उसका भाई मर जाता है। तो एक्टर्स जब ये सीन परफॉर्म करते हैं तो जो Claudius होता है ना वो देख के घबरा जाता है, डर सा जाता है, फ़ौरन उठ खड़ा होता है, वहाँ से चला जाता है सब कुछ छोड़ के और अपने रूम में चला जाता है। Hamlet और Horatio को ये बात कंफर्म हो जाती है कि वाकई ही Claudius ने ही कत्ल किया है किंग Hamlet का और वो भूत वाकई में ही किंग Hamlet का था और सच बोल रहा था। फिर Prince Hamlet Claudius को कत्ल करने के लिए उसके रूम में जाता है और जाके देखता है कि Claudius इबादत कर रहा होता है। तो जब वो देखता है ना कि ये तो इबादत कर रहा है Claudius, तो वो उसको मारने का इरादा ख़त्म कर देता है जो Prince Hamlet होता है। वो कहता है ये इबादत कर रहा है, अगर मैं इसको मार दूंगा ना तो ये तो जन्नत में चला जाएगा कि इबादत करते हुए मर गया और इसको जन्नत मिल गई। तो Prince Hamlet कहता है कि वो थोड़ा और वेट करेगा, उसको कोई और चांस मिलेगा तब वो कत्ल करेगा Claudius को और अपने बाप की मौत का बदला लेगा। Prince Hamlet सोचता है कि वो Claudius को अच्छा काम करते हुए यानी इबादत करते हुए नहीं मारेगा, वो उसको बुरी मौत देना चाहता है। मतलब तो यही हुआ ना। या फिर दूसरी बात ये हो सकती है कि Hamlet जो है वो अभी तक भी एक्शन लेने की जुर्रत नहीं कर रहा। दोस्तों Claudius बहुत परेशान हो गया, अब उसको अपनी ना ज़िंदगी की फ़िक्र लग गई है। उसको भी शक हो गया कि Hamlet को पता चल चुका है कि Claudius ने ही उसके बाप को मारा था। तो Claudius सोचता है कि क्यों ना Hamlet को एक बार इंग्लैंड भेज दिया जाए। फिर दोस्तों Hamlet गुस्से में अपनी माँ के कमरे में जाता है, Gertrude के कमरे में जाता है उससे लड़ने के लिए कि उसने क्यों ऐसा किया, शादी क्यों की Claudius के साथ, और अगर उसे पता था कि Claudius ने ही किंग Hamlet को मारा है तो उसने बताया क्यों नहीं। Hamlet अपनी माँ के साथ इतनी बदतमीज़ी कर रहा होता है कि इसके बाप का भूत फिर से आ जाता है। किंग Hamlet का गोस्ट आ जाता है, लेकिन वो Gertrude को दिखाई नहीं देता, वो सिर्फ Hamlet को, Prince Hamlet को दिखाई देता है। तो वो गोस्ट Prince Hamlet को कहता है कि तुम सिर्फ Claudius से बदला लो, Gertrude को कुछ ना कहो। यहाँ पे देखा जा सकता है कि किंग Hamlet को अपनी बीवी से कितना प्यार है, लेकिन उसकी बीवी ने क्या किया, Claudius के साथ उसकी मौत के कुछ टाइम के बाद ही शादी कर ली। लेकिन किंग Hamlet अभी भी कहता है इसको कुछ ना कहो Prince Hamlet, Claudius से बदला लो।
तो इतने में Prince Hamlet को पर्दे के पीछे से एक आवाज़ आती है, कुछ शोर सुनाई देता है। तो उसको लगता है कि Claudius छुपा हुआ है पर्दे के पीछे। Prince Hamlet अपनी तलवार निकालता है और क्या करके मार देता है उस पर्दे के अंदर। ओ, ये क्या हो गया? जब पर्दे को हटा के देखते हैं तो पता चलता है वहाँ तो पोलोनियस छुपा हुआ था और मारना Claudius को था और मर गया पोलोनियस। तो Hamlet को सज़ा के तौर पर इंग्लैंड भेज दिया जाता है, मुल्क बदर कर दिया जाता है। रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न को दोनों को Hamlet के साथ भेजा जाता है। दोस्तों Hamlet जो है ये यूनिवर्सिटी ऑफ विटनबर्ग में पढ़ता था, तो इसके साथी थे ये रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न, इसके दोस्त समझ लें। तो ये भी इसके साथ उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। और जो Horatio है ये भी Hamlet के साथ यूनिवर्सिटी ऑफ विटनबर्ग में पढ़ता था। दोस्तों Horatio तो मुखलिस है अपने दोस्त Hamlet के साथ, लेकिन जो रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न है ये दोनों Claudius के साथ मिल जाते हैं और Hamlet को धोखा देते हैं। भला किस तरह से? जब ये तीनों लोग सफ़र पर जा रहे होते हैं तो रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न के पास एक लेटर होता है, एक मैसेज होता है जो कि उन्होंने इंग्लैंड के बादशाह को देना होता है Claudius के कहने पर। तो उस लेटर में ये होता है कि Hamlet को इंग्लैंड पहुंचते ही कत्ल कर दिया जाए। तो Hamlet के दोस्त उसको धोखा दे रहे होते हैं, तो Hamlet को ये बात पता चल जाती है। वो क्या करता है, वो जो लेटर होता है उसको पकड़ लेता है और वहाँ पे लिख देता है अपना लेटर, जिसमें वो लिखता है कि रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न को कत्ल कर दिया जाए। फिर इस जहाज़ पर कुछ डाकू हमला कर देते हैं, बहरी समुद्री डाकू कह लें, और जो Hamlet होता है Prince Hamlet वहाँ से भाग के फिर से वापस आ जाता है डेनमार्क। दोस्तों पीछे क्या हुआ डेनमार्क में, पोलोनियस की मौत के बाद उसका बेटा लियर्टीज जो कि फ्रांस में रहता था वो वापस आ जाता है डेनमार्क में और बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है। Claudius के पास जाता है और उससे पूछता है कि किसने कत्ल किया उसके बाप को। तो पहले पहले तो जो लियर्टीज होता है वो Claudius को ही कहता है कि Claudius ने कत्ल किया है उसके बाप पोलोनियस का, लेकिन बाद में Claudius बताता है कि Hamlet ने कत्ल किया है। और दोस्तों ओफीलिया तो बहुत ही बुरी हालत में है ना, वो बहुत परेशान है, बहुत गमगीन है, क्योंकि एक तो Hamlet ने उसे बुरी तरह से रिजेक्ट किया और दूसरा उसके बाप को भी कत्ल कर दिया। और जब उसको पता चलता है कि उसके लवर ने उसके बाप को कत्ल कर दिया, फिर तो दोस्तों वो सदमे में चली जाती है। और एक दिन वो किसी दरिया के किनारे बैठी होती है एक दरख्त के ऊपर चढ़ के, कि उसकी शाख टूट जाती है दरख्त की और ये दरिया में गिर के मर जाती है, यानी कि डूब के मर गई है दरिया में। तो Hamlet वापस आ जाता है और उसको पता चलता है कि ओफीलिया मर गई है, तो भाई उसके भी होश उड़ जाते हैं। ओफीलिया को दफनाया जा रहा होता है तो Hamlet वहाँ पे जाके देखता है तो बहुत ज़्यादा गमगीन होता है और कहता है कि वो ओफीलिया से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। ओफीलिया से इतना प्यार करता है कि अगर चालीस हज़ार इसके भाई भी हो ना और इसको मिलके प्यार करें ओफीलिया को, तो वो इतना प्यार नहीं कर सकते जितना Prince Hamlet ओफीलिया से करता है। दोस्तों जब ओफीलिया को दफनाया जा रहा होता है तो लियर्टीज़ की और Prince Hamlet की लड़ाई हो जाती है आपस में। Hamlet लियर्टीज़ को बताता है कि वो ओफीलिया से प्यार करता है। दोस्तों Claudius जो है ना उसको मिर्चें लगा देता है पकड़ के लियर्टीज़ को कि Hamlet ही उसके बाप पोलोनियस और उसकी बहन ओफीलिया की मौत का ज़िम्मेदार है। तो जब Hamlet वापस आ जाता है ना तो जो Claudius होता है वो एक और चाल चलता है। वो कहता है कि यार लियर्टीज़ गुस्से में है, इसने अपने बाप की मौत का बदला लेना है, तो क्यों ना इसको इस्तेमाल किया जाए और Prince Hamlet को मरवा दिया जाए। तो दोस्तों लड़ाई भी हो चुकी है Prince Hamlet की और लियर्टीज़ की। तो Claudius सोचता है क्यों ना इन दोनों का आपस में मैच करवा दिया जाए, यार मैदान में लड़ लें, ऐसे क्यों लड़ रहे हैं, सब लोगों के सामने लड़ लेते हैं। तो एक मैच रखा जाता है जिसको फेंसिंग कहते हैं। इसमें तलवारों के साथ दो प्लेयर्स आपस में फ़ाइट करते हैं। बज़ाहिर तो सबको यही लग रहा होता है कि ये एक आम सा मुकाबला है जिसमें कोई एक जीत जाएगा और दूसरा हार जाएगा, लेकिन पीछे एक और बहुत बड़ा प्लान चल रहा होता है Claudius के माइंड में Hamlet को मरवाने के लिए। वो क्या करता है, वो सोचता है कि वो लियर्टीज़ की जो तलवार होगी ना उस पर जहर लगा देगा और जैसे ही लियर्टीज़ Hamlet को वो तलवार मारेगा, Hamlet के जिस्म पर ज़ख्म होगा, जहर उसके अंदर जाएगा और Prince Hamlet मर जाएगा। और प्लान भी ये तैयार करता है, या बैकअप प्लान दूसरा ये होता है Claudius का कि वो एक जहर का प्याला तैयार करवाएगा, जहर वाली ड्रिंक तैयार करवाएगा और जैसे ही Hamlet को प्यास वगैरह लगेगी तो वह Hamlet को वो जहर वाला प्याला पेश करेगा, जहर वाली ड्रिंक पिलाएगा और Hamlet मर जाएगा। तो ऐसा ही करता है Claudius जो है वो लियर्टीज़ की तलवार पे जहर लगा देता है और जहर वाला शरबत भी तैयार करके एक प्याले में रखवा लेता है। दोस्तों एक फूलिश कोर्टियर होता है जिसका नाम होता है ओजरिक, वो ये मुकाबला अरेंज करवाता है Claudius के कहने पे। कोर्टियर का मतलब कोई ऐसा आदमी जो किंग को कोई मशवरे वगैरह देता है। तो दोस्तों फाइनली मुकाबले का दिन आता है। लियर्टीज़ और Hamlet एक दूसरे के मुकाबले में आके खड़े हो जाते हैं। लियर्टीज़ की तलवार पर जहर लग चुका है और जहर वाला शरबत भी तैयार हो चुका है। Prince Hamlet को मारने की पूरी तैयारी कर चुका है Claudius. दोस्तों लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर दोनों प्लेयर्स अपनी अपनी तलवारों से एक दूसरे के ऊपर वार करते हैं। Hamlet अच्छा परफॉर्म करता है और फिर कुछ देर सांस लेने के लिए रुकते हैं तो Claudius उसको वो शरबत पेश करता है। किंग Claudius कहता है Prince Hamlet को कि ये शरबत पी लो, लेकिन Prince Hamlet इनकार कर देता है, वो शरबत नहीं पीता और दोबारा से फ़ाइट शुरू हो जाती है। दोस्तों ये शरबत जो है ना Gertrude पी लेती है। वो समझती है वैसे ही पड़ा होगा, अब उसको थोड़ी पता है कि इसमें जहर मिला हुआ है। तो Prince Hamlet की मदर Gertrude और Claudius की बीवी, किंग Claudius की बीवी Gertrude मर चुकी है। जहर इतना शदीद होता है कि पीने के फ़ौरन बाद ही Gertrude की मौत वाक़ हो जाती है, वो मर जाती है। फिर लड़ाई में लड़ते लड़ते जो लियर्टीज़ की जहर वाली तलवार होती है ना, उससे ज़ख्म लग जाता है Hamlet को, लेकिन Hamlet फ़ौरन नहीं मरता। दोस्तों कुछ जगह पे मैंने पढ़ा था कि जो लियर्टीज़ और Hamlet की तलवारें होती हैं ना, आपस में एक्सचेंज हो जाती हैं लड़ते लड़ते। तो फिर लियर्टीज़ की जहर वाली तलवार जब Hamlet के हाथ में जाती है ना, तो Hamlet उसको मारता है लियर्टीज़ को, तो लियर्टीज़ को भी जहर वाली तलवार से ज़ख्म लग जाता है। और एक जगह पे मैंने ये पढ़ा है कि जो लियर्टीज़ होता है ना, उसको अपनी तलवार से ही खुद ही ज़ख्म लग जाता है। तो दोस्तों फिर लियर्टीज़ गिर जाता है, जहर का असर चढ़ना शुरू हो जाता है। लियर्टीज़ मरते मरते बताता है कि Claudius ही उसकी मौत का ज़िम्मेदार है, Gertrude की मौत का, क्योंकि उसने जहर मिलाया था उस ड्रिंक में जो कि Hamlet को पिलाई जानी थी। इसके बाद लियर्टीज मर जाता है। दोस्तों फिर क्या Hamlet भाग के जाता है किंग Claudius के पास और अपनी तलवार घुसा देता है उसके अंदर, और जो जहर वाला शरबत होता है ना Claudius को पीने पर मजबूर करता है। फिर क्या Claudius भी मर जाता है Prince Hamlet की तलवार के वार से, और फिर उसके कुछ टाइम के बाद ही Hamlet भी मर जाता है अपना बदला लेके। यानी कि लियर्टीज और जो Hamlet है, Prince Hamlet, ये दोनों लड़ते लड़ते जहर वाली तलवार के ज़ख्म की वजह से मर जाते हैं दोनों। दोस्तों फिर नॉर्वे का एक बादशाह होता है जिसका नाम होता है फोर्टीन ब्रास। वो डेनमार्क पर हमला करने आता है और अपनी फ़ौज लेके आता है। फोर्टीन ब्रास का जो बाप था ना, उसको किंग Hamlet ने मारा था, Prince Hamlet के बाप ने। तो फोर्टीन ब्रास भी अपने बाप की मौत का बदला लेने आया है। दोस्तों फोर्टीन ब्रास का जो अंकल है ना, वो नॉर्वे का बादशाह है और डेनमार्क का बादशाह हमको पता है कि Prince Hamlet का अंकल था। तो दोनों के बाप ही कत्ल हुए हैं। फोर्टीन ब्रास के बाप का नेम भी फोर्टीन ब्रास था और Hamlet, Prince Hamlet के बाप का नेम भी किंग Hamlet था। तो नेम सेम सेम है। तो फिर दोस्तों वो बदला लेने आता है फोर्टीन ब्रास अपने बाप की मौत का, डेनमार्क पर हमला करने आ जाता है। पोलैंड पर भी हमला करता है वो, उसके बाद डेनमार्क में अपनी आर्मी लेके आ जाता है। उसको मैसेज मिलता है, कुछ लोग आके मैसेज देते हैं कि इंग्लैंड में रोज़नक्रांट्स और गिल्डनस्टर्न इन दोनों को कत्ल कर दिया गया है, ये दोनों भी मर चुके हैं। इसके बाद महल में आता है, Elsinore महल में फोर्टीन ब्रास अपनी आर्मी के साथ, और देखता है कि रॉयल फैमिली वाले सारे लोग मरे पड़े हैं, सभी मर चुके हैं, सिर्फ Horatio ही ज़िंदा बचता है। और Horatio बताता है फिर फोर्टीन ब्रास को कि Hamlet मरने से पहले ये बात उसको कह के गया है Horatio को कि उसकी ये ट्रेजिक स्टोरी सुनाई जाए सबको। तो Horatio Prince Hamlet की ख्वाहिश पूरी करता है और फोर्टीन ब्रास को Hamlet की ट्रेजिक स्टोरी सुनाता है। उसके बाद फोर्टीन ब्रास ऑर्डर देता है कि Hamlet को एक सोल्जर की तरह उठा के ले जाया जाए। दोस्तों यहाँ पर play ख़त्म हो जाता है। हम जानते हैं कि Hamlet play के अंदर भी एक play परफॉर्म किया गया, तो इस वजह से इसको play विद इन अ play भी कहा जाता है। और उस play का नाम ये भी था the murder of गोंजैगो या फिर माउस ट्रैप। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आई होगी इस play की। कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछिएगा कमेंट में, और आप लोग कौन से सेमेस्टर में हो ये भी बता सकते हो आप लोग अगर बताना चाहते हो तो। आज की वीडियो में बस इतना ही।